हलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तों आज हम बात करेंगे सरीफा के बारे में यानी सीता फल के बारे में ये एक ऐसा फल है जिसके पूरे पेड से हमें बहुती फाइदा होता है चाहे वो इसका बीज हो, फल हो या फिर इसके पतियां ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपून औशिधी का काम करता है इससे हमें बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा मिलता है दोस्तो ये बहुत ही मीठा फल होता है और ये त्रिप्ति कारक फल होता है इसके निरंतर उप्योग से आप बहुत सारी समस्याओं से भी छुटकारा पाते हैं इसमें आईरन, विटेमिन A और विटेमिन C पाया जाता है जो हमारे शरीर के लिए फाइदे मंद होता है दोस्तो आईए मैं बताती हूँ कि आप इसका इस्तमाल करके कैसे और किन बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं सरीफा यानि सीता फल से आप पीत्र दोस, वात दोस और हिर्दे की सारी समस्याओं से छुटकारा पाते हैं अगर आपको पेचीस है, या फिर अतिसार है, गठिया है, फोडों के लिए भी ये बहुत ही उपकारी होता है साथी, अगर आप इसको रेगुलर यूज करते हैं, तो आपकी पाचन सकती बढ़ती है, आँखों की रोशनी बढ़ती है, साथी बालों का जड़ना कम होता है अगर आपके शरीर में ज्यादा घरमी है, जैसे अगर घरमियों के दिनों में आपके शरीर में जलन होती है, तो इसके लिए भी ये बहुत फाइदे मंद है इसमें एंटी एजिंग उतत वो पाया जाता है जो हमारे शरीर के लिए बढ़ती उमर के लिए बहुत ही फाइदेमंद है दोस्तो अगर किसी को पेचीस या अतिसार हो जाता है तो उसे सरीफा के कच्चे फल को यानी सीता फल के कच्चे फल को सुखा कर उसका चूर्न बना कर गुनगुने पानी के साथ देने से आपकी पेचीस और अतिसार खत्म होती है अगर किसी को सुखे का रोग है और वो मोटे होने के लिए बहुत सारी दवाईया खाते हैं इसके बावजुद वो मोटे नहीं हो पाते हैं तो उनके लिए भी शरीफा बहुत फाइदे मन्द है रोजाना एक सरीफा खाने से आप अपना वजन बढ़ा सकते हैं और सूखे पन से छुटकारा पाते हैं दोस्तों ये बहुत ही मीठा फल होता है जिसमें बहुत ज़्यादा क्यालोरीज पाये जाती है अगर अलसर या एसडिटी होती है तो इसके लिए आप बहुत ही फाइदे मंद होता है सरीफा यानी सीता फल अगर आपको कहीं फोड़े हो जाते हैं तो सरीफा के पत्तों को पीस कर पेस्ट बना ले और फोडो के उपर लगा दे ऐसा निरंतर दो से तीन बर करने से आप फोडों से छुटकारा पाएंगे अगर आपके बाल ज़ड़ते हैं तूटते हैं या दो मुहे हैं या सफेध हैं तो इसके लिए भी सरीफा बहुत फाइदे मंद है इसके लिए आप सरीफे के बीज को बकरी के दूद में घिसके अपने सर पे लगाएं ऐसे सिर्फ 15-20 दिन करने से आप जड़ते बालों से छुटकारा पाएंगे और साथ ही नए बालों को आते देखेंगे दोस्तों इसके निरंतर उपयोग से आप काले घने और लंबे बाल पाएंगे इसे लगाने के बाद किसी भी मोटे कपड़े से अपने सर को लपेट ले ताकि आपके बाल चल्द ही निकलाएं और ये आपके लिए बहुत ही असरकारक हो लेकिन दोस्तों याद रखे कि इसको आँखों में नहीं लगाना है आँखों से दूरी रखे क्योंकि ये आँखों के लिए जहर ही हो सकता है दोस्तों अगर आपके सरीर में जलन होता है गर्मी की वज़ए से आपका सरीर गर्म रहता है तो इसके लिए सरीफे के है यह आपके पाचन तंत्र को सही करता जिसकी वजह से आप खाना आराम से हजम कर सकते हैं दोस्तों अगर हम सरीफे यानि सीता फल के बीज को चुर्ण बना के रोजाना एक गलास गर्म पानी के साथ लेते हैं तो इससे हमारे पाचन सकती भी सही होती है साथ ही यह हमारे पुष्टिक तत्व भी मिलते हैं दोस्तों इसी फल के एक बड़े आकार के फल होते हैं जिसे हम कहते हैं राम फल इस फल के उपयोग से आप हिर्दय की जटिल से जटिल बिमारियों से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों यह फल आपके हिर्दय के लिए यानि आपके हार्ट के लिए बहुत ही important होता है अगर आप इसका regular use करते हैं तो आप heart से related सारी समस्याओं से छुटकारा पाते हैं तो दोस्तों देखा आपने सरीफा एक फल होने के बावजुद एक बहुत ही महत्वपुन औशदी और साथ ही इसकी पूरे पेड़ के हिस्सों में से हमें औशदी क वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक करे कमेंड करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परिशानी के हल ढोन रहे हैं तो आप हमें कमेंड कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करनाना ना भूल यह फिर मिलेंगे आपकी रहें फिट रहें और हेल्थी रहें थेंक यू अ